नमस्कार, bihar tak देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं आशीष अभिनव और हमारे साथ हैं सहयोगी इंद्रमोहन। बिहार की सियासत में क्या बड़ा बवंडर होने वाला है, यह बात हम इसलिए कह रहे हैं कि Amit Shah ने पत्रिका समूह को एक इंटरव्यू दिया और इस, उस इंटरव्यू में इंद्रमोहन जी सीधा सीधा nitish kumar को ऑफर दे दिया। पहला सवाल तो यही, क्या Amit Shah का यह प्रेशर पॉलिटिक्स है इंडिया गठबंधन को एक हतोत्साहित करने के लिए, या फिर इस ऑफर के मायने ये हैं कि nitish kumar फिर से पलटी मारने वाले हैं?
देखिए, राजनीतिक गलियारों की बात करें या फिर पत्रकारों के गलियारों की बात करें, ये चर्चा काफी तेज है कि nitish kumar की NDA से बातचीत चल रही है।
हम्म। जी।
हालांकि इस बातचीत के लिए ये कहा जा रहा था कि कुछ फॉर्मूले उन्होंने बताए हैं जिसे NDA में कहें या यूं कहें कि BJP ने जिसे नकारा था।
हम्म।
उसमें से एक ये भी कहा जा रहा है कि ये कहा जा रहा था कि अगर nitish kumar अब इस तरफ आते हैं तो वो सीएम नहीं रहेंगे, सीएम BJP का बनेगा।
हम्म।
हालांकि इसे लेकर ये भी कहा गया कि इस तरीके की कोई बातचीत अभी हुई नहीं है, लेकिन जब कोई बात Amit Shah कहते हैं और इशारे में ही भले बोलते हैं तो इसे आप ये मानिए कि इस बातचीत में कुछ ना कुछ तो अंश है, दम है, इसके पीछे राजनीतिक चर्चा जरूर शुरू हो गई है।
दम है, हम्म।
लेकिन अब ये सवाल उठता है कि ये ऑफर होगा कैसे, क्या ये संभव है?
हम्म।
हालांकि मैं आपको बताऊं कि इसके पहले जब इंडिया गठबंधन की दिल्ली में बैठक हो रही थी, उस बैठक के दौरान चूंकि आप उसे कवर कर रहे थे, ये एक चर्चा और निकल के आई कि थी कि क्या nitish kumar नाराज हैं।
हम्म।
उनकी नाराजगी धीरे धीरे बढ़ती गई। इस बीच पार्टी के अंदर भी बहुत कुछ हुआ। पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह को इस्तीफा देना पड़ा, nitish kumar खुद राष्ट्रीय अध्यक्ष बने।
हम्म।
एक चर्चा यह भी चली कि nitish kumar की पार्टी JDU में टूट हो सकती है, पार्टी टूट सकती है, उसे बचाने के लिए भी nitish kumar ने यह कदम रखा। उसके पहले आपको बताऊं कि जिस दिन राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक हुई, उससे एक दिन पहले और इंडिया गठबंधन के एक दिन बाद nitish kumar की अपने पार्टी के नेताओं से, सांसदों के साथ भी एक मीटिंग हुई।
हम्म। हम्म।
उस मीटिंग में यह कहा जाता है कि JDU के सांसद और JDU के नेताओं ने यह कहा कि आने वाले लोकसभा चुनाव में अगर वो BJP के साथ या NDA के साथ जाते हैं तो उनका स्ट्राइक रेट इंडिया गठबंधन से बेहतर होगा।
हम्म। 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 हम्म।
मतलब अगर पिछली बार वो सत्रह पर लड़कर सोलह पर जीते तो इस बार भी वो सोलह पर जीत सकते हैं। लेकिन मुश्किल यहां हो गई कि nitish kumar को इंडिया गठबंधन में ना पद मिला और अभी तक ना ही सीट शेयरिंग की कोई बात सामने आई।
हम्म। लेकिन लेकिन इसके दूसरे पहलू ये हैं, कई सारे वरिष्ठ पत्रकार चर्चा में ये कहते हैं कि nitish kumar खुद इस मर्जी से अपना पद छोड़े। दो इशारा उन्होंने किया, एक तो जब वर्चुअल बैठक हो रही थी nitish kumar ने संयोजक का पद ठुकरा दिया कि नहीं भाई हमको संयोजक पद नहीं चाहिए। शिक्षक नियुक्ति का जब कार्यक्रम चल रहा था तो नीतीश कुमार ने सात निश्चय योजना पार्ट टू की बात वहां पर कही थी, जो कि NDA के साथ जब नीतीश कुमार थे तब जो है उन्होंने इस योजना को लाया था और उसमें जो नौकरी और रोजगार की बात उन्होंने कही थी। तो क्या यह भी इशारा है नीतीश कुमार की तरफ से कि देखिए हम कहीं ना कहीं NDA के पक्ष वाली बात कर रहे हैं और अब नीतीश कुमार अपने पार्टी को भी बचाने की भी कवायद में जुटे हुए हैं और उनकी बार्गेनिंग कैपेसिटी जो है वो भारतीय जनता पार्टी के साथ ज्यादा होगी बनिस्बत RJD के, इसलिए यह सौदा उन, वो उनको मंजूर होगा अगर जाते हैं तो।
बिल्कुल, जैसे कि ये कहा जा रहा है, हालांकि JDU लगातार कह रही है कि वो 16 पर तो लड़ेगी।
हम्म हम्म
अभी कुछ देर पहले ही मैं देख रहा था, अशोक चौधरी ने एक बयान दिया है, जिस बयान में उन्होंने कहा है कि nitish kumar जिधर भी जाते हैं अपनी शर्तों पर रहते हैं।
हम्म
मतलब अगर आप nitish kumar के साथ हैं तो आपको nitish kumar के अनुसार ही काम करना होगा। जैसे कि आपने शिक्षक भर्ती प्रकरण की बात की, इस पूरे इवेंट के दौरान पोस्टर भी जो लगे उसमें से nitish kumar का ही पोस्टर था।
हम्म हम्म
विज्ञापन में भी nitish kumar ही सिर्फ आए, tejashwi Yadav आउट हुए उस पोस्टर में से। जबकि उनके अगर कहें तो बिहार में शिक्षा विभाग जो है उसके मिनिस्टर RJD के कोटे से आते हैं, लेकिन उनका भी पोस्टर में कहीं जगह नहीं था।
हम्म
इससे भी एक पता चलता है। दूसरी बड़ी बात, JDU के तमाम नेता को जब भी मौका मिला मीडिया से रूबरू होने का, उन्होंने ये जरूर कहा कि वो 16 पे लड़ेंगे, 17 पर लड़े थे, 16 तो जीते हुए हैं, 17 की तो वो मांग करेंगे ही करेंगे।
हम्म हम्म
लेकिन जब लालू यादव से ये सवाल होता है कि JDU जल्दी जल्दी कह रही है, आप देरी क्यों कर रहे हैं, तो कहते हैं अरे भाई सीट शेयरिंग में थोड़ा वक्त लगता है।
हम्म वक्त लग लगता है।
अब ये वक्त कैसा लगता है, आप क्या मैनेज कर रहे हैं? क्योंकि इंडिया गठबंधन को लेकर कहें तो पूरी कवायद nitish kumar ने शुरू की, और अगर अब nitish kumar ये कह रहे हैं कि इस कवायद को अमली जामा पहनाने का वक्त आ गया है और उसकी शुरुआत क्यों ना बिहार से हो, जहां आप सबसे पहले सीट शेयरिंग करके एक एग्जाम्पल सेट करते, लेकिन अगर आप उसमें देर कर रहे हैं, और इतना ही नहीं, तमाम पार्टियां, चाहे वो लेफ्ट की पार्टियां वहां पर बिहार में गठबंधन में है, कांग्रेस की पार्टी है, वो सीटों की मांग बहुत ज्यादा कर रहे हैं।
हम्म हम्म
बल्कि लेफ्ट की तरफ से तो ये कहा गया कि nitish kumar इस गठबंधन में बाद में आए हैं, हम पहले से हैं, तो सीटों की जो मांग है वो विधानसभा चुनाव में जीते हुए विधायकों के आंकड़ों के अनुसार हो, उस अनुसार JDU बिहार में फिर उस गठबंधन की दूसरी छोटी पार्टी होती है।
हम्म हम्म लेकिन लेकिन एक हम्म ठीक है, लेकिन एक सवाल यह भी है कि जैसे लोकसभा और विधानसभा का चुनाव अक्सर कहा जाता है कि nitish kumar जो है एक साथ करवा सकते हैं, अगर वो जैसे अमित शाह ने अभी ऑफर दे दिया एक साथ हो जाएगा।
ये भी देखना दिलचस्प हो जाता है। सीटें डबल हो जाएगी RJD की।
बार्गेनिंग कैपेसिटी nitish kumar, बार बार पत्रकार हो या राजनीतिक विश्लेषक हो, ये कहते हैं कि बार्गेनिंग कैपेसिटी जो है nitish kumar की बेहतर होगी भारतीय जनता पार्टी के साथ, क्योंकि विधानसभा का अगर चुनाव होता है तो nitish kumar को उतनी सीटें RJD ऑफर नहीं करेगी।
देखिए, BJP के नेता कैमरे के सामने भले बार बार कहते हैं कि हमने दरवाजा बंद कर लिया, लेकिन जब आप उनसे ऑफ द रिकॉर्ड बात करेंगे, हर नेता यह बात मानता है कि अगर JDU उनके साथ आती है, nitish kumar साथ आती है, तो यह प्रदर्शन 2019 जैसा हो सकता है लोकसभा चुनाव में।
हम्म।
अब रही बात विधानसभा चुनाव में, विधानसभा चुनाव में nitish kumar की पार्टी किस तरीके से छोटी हुई, ये बात किसी से छुपी नहीं।
हम्म।
उसके पीछे भी BJP ही थी, उसके पीछे भी दूसरी पार्टी थी जो उस वक्त BJP के साथ नहीं थी।
हम्म। हम्म।
चिराग पासवान की पार्टी ने जहां चुनाव लड़ा वहां नीतीश को नुकसान हो गया।
हम्म।
तो अब यहां देखना दिलचस्प होगा कि अगर वो आते हैं तो किन शर्तों पे आते हैं। और जो ये चर्चा शुरू हुई है कि क्या बिहार में लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ हो सकते हैं, इस चर्चा में भी दम है, क्योंकि अगर nitish kumar इस गठबंधन से, महागठबंधन से बाहर निकलते हैं तो वो इंडिया गठबंधन को भी छोड़ेंगे, महागठबंधन को भी छोड़ेंगे और बिहार में सत्ता परिवर्तन हो सकता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन क्या इतनी जल्दी वो BJP के साथ जाके सरकार बनाएंगे? क्योंकि चुनाव में एक साल का ही वक्त है, लोकसभा चुनाव साथ में है, तो ये कहा जा रहा है कि असेंबली को भंग करके वो विधानसभा चुनाव साथ में करा दे।
हम्म। एक सवाल और।
लेकिन इसका फायदा और नुकसान दोनों है।
हम्म।
अगर वो इसमें जाते हैं तो BJP फिर बड़े भाई की भूमिका में होगी बिहार में इस बार।
हम्म। हम्म।
हालांकि nitish kumar की बार्गेनिंग पावर ज्यादा बेहतर होगी बिहार में, क्योंकि nitish kumar को पता है कि जातीय जनगणना के बाद और जिस तरीके से अभी NDA में समीकरण है, उस समीकरण में उनकी पार्टी का वोट बैंक NDA में बिल्कुल फिट बैठता है और उस अनुसार वो जिसके साथ जाएंगे वह पार्टी सरकार बना देगी।
हम्म। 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 उसकी सरकार। लेकिन एक सवाल यहां पे दिलचस्प सवाल ये उठता है, दर्शकों के मन में भी ये सवाल उठ रहा होगा, अभी nitish kumar 17 सीटों की मांग कर रहे हैं, 16 सीटों की मांग कर रहे हैं, 16 प्लस 1 की बात वो कर रहे हैं, भारतीय जनता पार्टी के साथ जाते हैं, शाह ने तो ऑफर दे दिया, लेकिन अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ खुले मन से जाते हैं, क्या 17 सीटों पर लड़ेंगे, 16 सीटों पर लड़ेंगे या 15 पे मान जाएंगे?
देखिए, इसमें दो चीजें हो सकती है। ये कहा जा रहा है, एक चर्चा ये भी है दिल्ली की सियासी गलियारों में कि उपेंद्र कुशवाहा वाकी वापसी हो सकती है JDU में। एक चर्चा ये बड़ी जबरदस्त चल रही है।
हम्म।
तो ऐसे में हो सकता है कि वो पंद्रह पे लड़े, सोलह पे लड़े, सत्रह पे लड़े, या वो अपने हिस्से की सीटें कुशवाहा को दे दे या कुशवाहा अलग से लड़े। लेकिन ये तय मानिए कि जो उनके सिटिंग सांसद हैं उसमें बहुत फेरबदल नहीं करेगी BJP, और एक तरीके से देखा जाए तो उनके शर्तों को मानेगी, क्योंकि BJP भी ये जानती है कि नीतीश जिधर जाएंगे उसका पलड़ा भारी हो जाएगा।
हम्म। हम्म। निश्चित रूप से हम सबको रहेगा इंतजार और लगातार आप इससे जुड़े तमाम अपडेट्स जो है वो bihar tak पर देखते देखते रहिए, क्योंकि आ, सियासत के गलियारों से जो इस वक्त की खबर निकल कर आ रही है वो यही कह रहा है कि बिहार में सियासी डमरू जो है वो बजना शुरू हो गया है और कहीं ना कहीं खेला होगा। हम सबको है इंतजार। फिलहाल ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइए और बिहार की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए bihar tak. नमस्कार।